Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater. इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप, ब्लैंकेट आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो।
पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो और तीन। ये तीन फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो और तीन। ये तीन फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो और तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएँगे और देखिए फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को लाइक करना न भूलें। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो तीन फंदे हमने उल्टे बुने हैं, इनको बैक साइड की तरफ से हमने सीधा बुन लेना है। एक, दो और तीन। ये तीन फंदे सीधे बुने, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदा सीधा बुना है उसको हमने बैक साइड की तरफ से उल्टा बुन लेना है। फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे।
फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए बैक साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये एक फंदा हमने सीधा बुन लिया, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से थर्ड रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे तीन फंदे सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन, फिर धागा पीछे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, तो देखिए इस फंदे को हमने ऐसे स्लिप कर लेना है। फिर देखिए एक, दो, तीन और चार। देखिए चार बार हमने इस फंदे को खोल लेना है। ये चार बार हमने इस फंदे को खोल दिया। फिर देखिए जो ये फंदा है हमारा, इस फंदे को देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे और ये खोले हुए धागों के ऐसे अंदर से, ये देखिए खोले हुए धागे भी हमने एक साथ बुनने हैं और इनसे एक फंदा बना लेना है। ये देखिए अब देखिए जो एक फंदा बनाया इस फंदे को हम एक बार बुन लेंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो और तीन। फिर धागा पीछे, फिर देखिए नेक्स्ट हमारा ये सीधा फंदा आ जाता है तो इस पे पैटर्न डलेगा। तो इस फंदे को देखिए स्लिप करेंगे और इसको खोल लेंगे। एक दो तीन और चार। ये चार बार हमने ये फंदा खोल दिया। अब देखिए जो ये फंदा है हमारा, इसको देखिए ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे और देखिए इन फंदों के अंदर से ऐसे देखिए इसको उठा लेंगे और इनको एक साथ सीधा बुन लेंगे। ये देखिए और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बना दिया। फिर देखिए इस फंदे को हमने बुन लेना है एक बार। ये फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा सीधा फंदा आ जाता है तो इसमें पैटर्न आएगा। तो देखिए चार बार इस फंदे को खोल लेंगे, एक दो ये तीन और चार। अब देखिए जो ये फंदा है हमारा, इसको फिर हम ऐसे राइट नीडल की सहायता से ऐसे उठा लेंगे और इनको एक साथ बुन लेना है। ये एक साथ बुनेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बना दिया। फिर देखिए जो हमने एक फंदा बनाया उसको हम एक बार और बुन लेंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे। तो सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे और बैक साइड से हमने सिक्स रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए एक रो, ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। अब देखिए जिस फंदे को हमने सीधा बुनना है इस फंदे पे देखिए हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुनना है। जो फंदा हम सीधा बुन रहे हैं नेक्स्ट टाइम उस पर हमारा यहाँ पे पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। ये तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर देखिए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, ये तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब बैक साइड से जो एट्थ रो आएगी, अब एट्थ रो में देखिए जो फंदा सीधा है उसको सीधा बुनेंगे और जो उल्टा फंदा है उसको उल्टा बुनेंगे। फिर फ्रंट साइड से जो नाइन्थ रो आएगी उसमें भी देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा।
जो फंदा उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे और जो सीधा फंदा है उसको सीधा बुनेंगे। फिर देखिए बैक साइड से जो टेंथ रो आएगी उसमें भी जो फंदा सीधा है उसको सीधा बुनेंगे और जो उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो आएगी उसमें हमें पैटर्न शिफ्ट करना है और बैक साइड से जो हमारी ट्वेल्थ रो आएगी उसको हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए दोनों साइड से हमारा पैटर्न बनके बहुत ही सुंदर आ जाता है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank.